तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel Total Learning में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग इंग्लिश का पहला क्लास करने वाले हैं, तो सोच लीजिए आपका बेसिक क्लास स्टार्ट हो गया है। और आज हम लोग पहला क्लास में दोस्तों टेंस को करने वाले हैं, जैसा कि आपको बोर्ड पे सारा चीज़ लिखा हुआ मिल रहा है। और आपको Paramedical एग्जाम में मालूम है एक से दो क्वेश्चन टेंस से रहेगा ही रहेगा। अगर आप दोस्तों टेंस कर लेते हो ना तो वॉइस, नरेशन, आर्टिकल सब कंप्लीट हो जाएगा और सबसे क्वेश्चन देखने को आपको Paramedical के एंट्रेंस एग्जाम में मिलेगा। चाहे आप Paramedical का दे रहे हो, चाहे आप Paramedical डेंटल का टेंथ लेवल पे दे रहे हो, देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो आप इस वीडियो को पूरा वॉच करना और पूरा बेसिक एकदम बहुत ही सरल भाषा में मैं समझाया हूँ दोस्तों इसमें, क्योंकि आपको पता है कि इंग्लिश थोड़ा सा बहुत सारे बिहार बोर्ड के स्टूडेंट के लिए टफ लगता है, तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं टफ लगेगा, एकदम आसानी से समझ में आएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। जो लोग हमारे इस चैनल पर नए होंगे, पहली बार होंगे, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पे कर लीजिए ताकि आने वाले प्रत्येक क्लास वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए हम लोग डेफिनेशन लिखते हैं, काल होता क्या है सबसे पहले इसको समझते हैं। तो चलिए यहाँ पे डेफिनेशन मैंने लिख दिया दोस्तों टेंस का। तो टेंस आखिरकार होता क्या है इसको जान लीजिए। तो इसको हिंदी में हम लोग क्या कहते हैं, काल कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कहता है दोस्तों टू द चेंज, देखिएगा यहाँ पे लिखा हुआ है to change the form of verb, यानी कि वर्ब को हिंदी में हम लोग क्या कहते हैं, क्रिया। क्रिया के रूप का बदलाव ही क्या कहलाता है, टेंस कहलाता है, कॉल्ड टेंस। देखिए हिंदी में मैंने लिख दिया क्रिया के रूप का बदलना ही क्या कहलाता है, काल कहलाता है। इसको समझो, देखो I read, यानी कि देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, देखना I read, ठीक है, यानी कि मैं पढ़ता, मैं पढ़ता हूँ। देखिएगा अब जो अगला एग्जाम्पल लूंगा, I was read, I was read, ये भी हमारा सेंटेंस है, तो इसका देखना, ठीक है, दिख रहा होगा ना आप सभी को, I read, और यहाँ पे क्या हो जाएगा I was read, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, मैं पढ़ता था, ठीक है, मैं पढ़ता था। तो देखिए किस चीज़ में आपको चेंजिंग लग रहा है, वर्ब में, यानी कि जो क्रिया हो रहा है, काम हो रहा है, उसमें चेंजिंग हो रहा है, यानी पढ़ पढ़ना क्या हो रहा है हमारे पास, काम हो रहा है, तो इसमें चेंजिंग हो रहा है, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, टेंस कहते हैं। अब टेंस के प्रकार कितने होते हैं इसको भी आपको जानना होगा, टेंस के कितने प्रकार हैं। तो टेंस के प्रकार को अब हम लोग देखते हैं, तो इसको आप लोग नोट कर लीजिए जल्दी से। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने लिखा है काइंड ऑफ टेंस, ठीक है, काइंड ऑफ टेंस आखिरकार होता क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख दिया है काइंड ऑफ टेंस यानी कि टेंस के प्रकार। There are three kinds of tense, यानी कि हिंदी कहने का मतलब है इसका हिंदी कि काल के तीन प्रकार होते हैं। कौन कौन होते हैं सभी आपको मालूम है दोस्तों, बस आप लोग पूरा कंटिन्यू देखो तो अब आपको बहुत चीज़ देखने को मिलेगा, आपको बहुत चीज़ नया नया भी देखने को मिलेगा, ठीक है। ये आप लोगों ने पढ़ चुका है, जूनियर लेवल पे पढ़ चुका है, जब आप लोग एट में, नाइन्थ में, टेंथ में होंगे तो सब कुछ पढ़े होंगे, बस आप एक बार हमारे साथ कॉपरेट करके बने रहो, ठीक है। और दूसरा है पास्ट टेंस, जिसको हम लोग भूतकाल कहते हैं। तीसरा है फ्यूचर टेंस, हम लोग जिसको भविष्यत काल कहते हैं। तो अब क्या होता है, ये तो तीन हुआ काल का, और जो जो तीनों है, ये तीनों को भी चार ग्रुप में बांटा गया, जैसा कि मैंने लिख दिया यहाँ पे, each tense is divided into four groups. अब वो फोर ग्रुप्स कौन कौन से आप लोग जानते हैं? पहला इनडिफिनिट टेंस, दूसरा कंटिन्यूअस टेंस या इम्परफेक्ट टेंस, तीसरा परफेक्ट टेंस, चौथा परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। अब इन तीनों में क्या हो जाएगा दोस्तों, अलग अलग हो। जैसे प्रेजेंट में लेकर के चलेंगे तो प्रेजेंट में चार गो हो जाएगा, पास्ट में लेकर के चलेंगे तो पास्ट में चार गो हो जाएगा, फ्यूचर में लेकर के चलेंगे तो फ्यूचर में चार गो हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग प्रेजेंट को लेकर के चलते हैं, क्या है इसका प्रेजेंट का डेफिनेशन, साथ में कितने ग्रुप में है इसको देखेंगे। तो आप सब लोग इसको भी नोट कर लीजिए जल्दी में। तो चलिए फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे लिखा हुआ, अब मैं आ गया प्रेजेंट टेंस पे, ठीक है। तो देखिए प्रेजेंट टेंस का डेफिनेशन क्या कहता है, the tense which show an action in present time is called present tense. यानी कि किसी भी गतिविधि को दोस्तों यदि हम वर्तमान काल में यानी कि वर्तमान समय में दिखाते हैं, शो करते हैं, तो उस, उसे हम लोग क्या कहते हैं, प्रेजेंट टेंस, यानी कि प्रेजेंट वर्तमान काल कहते हैं, ठीक है। जैसे आई गो यानी कि मैं जाता हूँ, I am गो यानी कि I am eating, sorry I am eating यानी कि मैं खा रहा हूँ, मैं अभी खा रहा हूँ, और मैं जाता हूँ यानी कि मैं डेली जाता हूँ, आदत बता रहा है, ठीक है। तो ये सब क्या है, प्रेजेंट टेंस में है, ठीक है। अब प्रेजेंट टेंस में भी कितने टाइप से, चार टाइप से, जैसा कि मैंने बता दिया कि प्रत्येक, प्रत्येक टेंस को चार ग्रुप्स में बांटा गया। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं आप सब लोग, प्रेजेंट इनडिफिनिट टेंस, इसको हिंदी में अगर बात करें तो सामान्य वर्तमान काल कहते हैं, ठीक है। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, अगर इसको हिंदी में बात करें तो अपूर्ण वर्तमान काल कहते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, तो इसको हम लोग कहते हैं पूर्ण वर्तमान काल। देखो अपूर्ण वर्तमान काल कंटिन्यूअस को क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अभी चल रहा है। जैसे कि एग्जांपल में मैंने यहाँ लिख दिया I am eating, मैं खा रहा हूँ, अभी ये काम नहीं हुआ है, खाने का काम नहीं हुआ है पूरा, अभी खा ही रहा है। अब देखिए जो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, पूर्ण वर्तमान काल, यानी कि परफेक्ट वाला जो है पूरा काम हो चुका है। जैसे मैं खा चुका हूँ, यानी कि मैंने खाना खा लिया है, अब दूसरा काम मैं कर रहा हूँ, ठीक है। अगला है जो पर, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस, यानी कि इन दोनों का मिक्सर है। अगला चौथा नंबर कहता है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, इसका है पूर्ण अपूर्ण वर्तमान काल, यानी कि इसमें दोस्तों कुछ पता नहीं लगेगा आपको परफेक्ट तरीके से कि मतलब पूर्ण भी है अपूर्ण भी है, लगेगा आपको कि पूर्ण हो चुका है मगर एक तरीके से नहीं पूर्ण होगा, ठीक है। तो I hope आप सब लोग समझ रहे होंगे दोस्तों। तो लाइक वाला बटन जरूर दबाइएगा और शेयर जरूर करिए अपने दोस्तों के पास। तो जल्दी से आप सभी लोग इसको नोट कर लीजिए। अब चलते हैं हम लोग पास्ट की ओर। तो कुछ नहीं करेंगे दोस्तों, पास्ट में हम लोग यहाँ प्रेजेंट है ना, तो आप सभी लोग भी कर लेना यहाँ पर नोट। देखो मैं यहाँ पे केवल पास्ट कर दूंगा, ठीक है, पास्ट हो जाएगा और डेफिनेशन वही रहेगा सेम टू सेम। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्रेजेंट के जगह पे क्या हो जाएगा, पास्ट हो जाएगा, ठीक है, सेम टू सेम रहेगा। The tense which show an action in past time, यानी कि भूत स-, भूत समय में, यानी कि पुराने समय में किसी भी गतिविधि को यानी एक्शन को हम लोग शो करते हैं तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, पास्ट टेंस कहते हैं, ठीक है। ये हो गया इसका डेफिनेशन। अब इसका एग्जाम्पल आप सभी लोग देख लो, ठीक है। इसका एग्जाम्पल हो जाएगा I went, यानी कि मैं गया, ठीक है, मैं वहाँ पे गया था, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, I was eating, ठीक है, I was eating मतलब कि मैं खा रहा था, मतलब काम हो गया है, खा रहा था, काम हो चुका है। और इसी में यदि दोस्तों चार सब में होगा तो यहाँ पे हम लोग सब में क्या कर देंगे, पास्ट कर देंगे, ठीक है, समझिएगा बढ़िया से। चार इसमें भी होगा और इसमें क्या हो जाएगा, पास्ट इंडिफिनिट दोस्तों, past continuous, past perfect, past perfect continuous tense, same to same यही रहेगा। हिंदी भी वही होगा, सामान्य भूतकाल, ठीक है, आपकी क्या हो जाएगा, सामान्य भूतकाल, अपूर्ण वर्तमान का और अपूर्ण भूतकाल, पूर्ण भूतकाल और पूर्णापूर्ण भूतकाल, ठीक है, सब भूतकाल में हो जाएगा, ठीक है, समझ गए I hope. तो इसको भी आप सभी लोग नोट करते चलिए, इसको भी आप सभी लोग नोट करिए। चलिए हो गया। अब चलिए, अब देखिए, अब यहाँ पे फ्यूचर में भी सेम टू सेम करना है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपकी फ्यूचर कर दीजिए, F U T U R E, ठीक है, फ्यूचर। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, फ्यूचर समय यानी कि भविष्य समय में, ठीक है, यहाँ पे फ्यूचर हो जाएगा। और कौन सा टेंस का लाएगा दोस्तों, तो फ्यूचर टेंस का लाएगा, ठीक है, यहाँ पे कह सकते हैं फ्यूचर, ठीक है, फ्यूचर टेंस। तो आप सभी लोग भी इसको नोट करिए, देखिए अच्छा से लिख देता हूँ, ठीक है, फ्यूचर टेंस हो गया। तो यहाँ पर से एग्जाम्पल भी चेंज हो जाएगा, होगा ना एग्जाम्पल चेंज, तो यहाँ पर से मैं एग्जाम्पल भी चेंज कर देता हूँ। इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, I I shall be a doctor, यानी कि इसका हिंदी हो जाएगा मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ, ठीक है, मैं डॉक्टर बनूंगा। और इसमें भी क्या हो जाएगा, पास्ट के जगह पे अब क्या होगा, फ्यूचर हो जाएगा। इसमें भी चार होगा ग्रुप, ठीक है, समझते चलिएगा, इस सभी को नोट करते चलिए, आपको बहुत ज़्यादा काम देगा जब क्वेश्चन करेंगे ना तब।
Future, future, future indefinite tense, future continuous tense, future perfect tense, future perfect continuous tense. ये हमारा क्या हो जाएगा, चारों फ्यूचर का है दोस्तों। तो आई होप आप सभी लोगों को समझ में आया होगा दोस्तों, है ना। तो फ्यूचर का भी डेफिनेशन आप सभी लोग नोट कर लो जल्दी से, अच्छे से, आपको बहुत ज़्यादा काम देगा। तो हम लोग दोस्तों अब नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों प्रेजेंट का पूरा करेंगे, ठीक है। प्रेजेंट का जो चारों ग्रुप आपको दिखा रहा है, इंडेफिनिट, कंटिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूअस, उसको कर लेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग पास्ट का भी करेंगे, फ्यूचर का भी करेंगे, और फिर उसके बाद आपका टेंस खत्म हो जाएगा। फिर लगले दोस्तों, फिर उसी के बाद हम लोग क्या कर लेंगे, वॉइस यानी कि वॉच को कर लेंगे, फिर उसके बाद नरेशन को कर लेंगे, फिर उसके बाद आर्टिकल को भी कर लेंगे, ठीक है, जो कि बहुत ज़्यादा आपका क्वेश्चन आता है जिस चैप्टर से हम लोग पहले उसको करेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे आज हम ख़त्म करते हैं दोस्तों। तो जय हिंद, जय भारत।